राधे राधे दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं इडली सांभर और नारियल की चटनी, जो कि हर राज्य में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और दोस्तों ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसमें हमने बहुत ज़्यादा ingredients का यूज़ नहीं किया है और इडली एकदम अंदर से नरम, मुलायम और बहुत स्पॉन्जी बनी है दोस्तों और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और सांभर को हमने एक अलग तरीके से बनाया है और नारियल की चटनी भी हमने अलग तरीके से बनाई है। तो दोस्तों चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया है हमने तीन कटोरी चावल, ए हाफ कटोरी उड़द की दाल और दो चम्मच मेथी दाना। इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से साफ़ पानी में तीन से चार बार धुलकर पाँच से छः घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। अभी ये देखिए दोस्तों, दाल, चावल, मेथी दाना बहुत अच्छे से फूल चुका है। आप चाहे तो मेथी दाने के पानी को पी सकते हैं, ये वो हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब हम यहाँ पे इडली बना रहे हैं तो हम इसका पानी निकाल देंगे दोस्तों। इसका सारा पानी हमने निकाल लिया है। अभी इसके बाद सारी चीज़ें इसमें हमें आपस में मिक्स कर लेनी है और मिक्स करने के बाद लेंगे हम एक मिक्सर जार और इस पर हम ये जो भी चीज़ें हैं, चावल, दाल और मेथी दाना, इसे हम पीस लेंगे। दोस्तों इडली का बैटर बनाते समय स्टार्टिंग से हम बहुत ज़्यादा पानी नहीं मिलाएंगे वरना बैटर पतला हो जाएगा। तो इसे हमें डालकर मिक्सर जार में इसका पेस्ट बना लेना है। दोस्तों इसका हमें दरदरा पेस्ट बनाना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करेंगे, हल्के हल्के क्रैकल्स दिखने चाहिए बस हो गया। और बहुत ज़्यादा वो भी नहीं करेंगे कि बहुत दाने रहें इसमें। तो ये देखिए दोस्तों, दो बार में ही मिक्सर जार में मैंने पीस लिया है सारा बैटर। अभी इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच अजवाइन। अब अजवाइन दोस्तों ये हाजमे के लिए बहुत अच्छी होती है और इसमें बहुत ही अच्छा अजवाइन से फ्लेवर आता है, आप इस में डाल के ज़रूर देखना। अभी मिलाएंगे स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च का पाउडर और जिस कटोरी से हमने चावल मेज़रमेंट किया था उसी कटोरी में हाफ कटोरी दही ली है हमने। यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा खट्टी दही का यूज़ नहीं किया है दोस्तों। ये दही ना तो खट्टी या ना तो मीठी, मीडियम है और इसे एक से दो मिनट चला कर हमें ढककर रख देना है। अभी चलिए सांभर बनाने की तैयारी करते हैं। तो कुकर में डालना है हमें सरसों का तेल दो चम्मच, फिर डालना है हींग, जीरा, राई और मेथी और हरी मिर्च। उसके बाद हमें इसमें डाल देना है कटा हुआ एक प्याज और इसे हमें चलाना है दोस्तों, बहुत ज़्यादा नहीं भुनेंगे, एक से दो मिनट हाई फ्लेम में इसको हम चलाएंगे एक मिनट तक। उसके बाद हमें डालना है कटे हुए दो आलू और इसे भी हमें दो मिनट तक फ्राई कर लेना है, इसी तेल में भून लेना है। दोस्तों यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा सब्जियों को यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैंने होली वाले दिन सांभर बनाया था दोस्तों।
तो हमारे पास सिर्फ आलू टमाटर ही सब्ज़ी अवेलेबल थी। आप चाहें तो इसमें जो भी जैसे गोभी डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं, ड्रम स्टिक डाल सकते हैं, तो आप इसमें ज़रूर से डालिए। अभी इसमें डाल दिया है हमने कुटा हुआ अदरक, लहसुन और टमाटर और स्वादानुसार नमक, हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर और इसे भी हमें अच्छे से दो मिनट तक भून लेना है। टमाटर गलने के बाद डाल देना है हाफ कटोरी तुअर की दाल। दोस्तों तुअर की दाल से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। दो चम्मच हमें भर के डालना है sambhar masala. उसके बाद आधी छोटी चम्मच डालना है garam masala और इसे भी हमें मीडियम फ्लेम करके भून लेना है, क्योंकि मसाले डालने के बाद दोस्तों हाई फ्लेम में हम नहीं भूनते हैं सब्जियां, वरना मसालों का वो बहुत अच्छा फ्लेवर नहीं आ पाता है। अभी इसमें हमें डाल देना है डेढ़ ग्लास पानी। पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद हमें इसे चलाकर कुकर के लिड को लगा देना है और एक सीटी देना है हाई फ्लेम में। उसके बाद हमें फ्लेम को कर देना है बिल्कुल से धीमा और उसके बाद दो सीटी आने तक इसे हमें पकाना है, फिर फ्लेम को बंद कर देना है। अभी हमें बनाना है नारियल की चटनी। तो इसके लिए हमें लेना है कच्चा नारियल जिसे हमने काट लिया था, भुनी हुई मूंगफली आधी कटोरी, तीन से चार लहसुन की कली और हरी मिर्च लेना है और एक इंच अदरक का टुकड़ा लेना है। मिर्च आप अपने हिसाब से डालिए। अभी डालना है धनिया की पत्ती, स्वादानुसार नमक और थोड़ा सा पानी, हाफ कप से भी कम पानी लिया है हमने यहाँ पर। और इसे हमें पीस लेना है दोस्तों। अगर इस सारी चीज़ों का आप नारियल की चटनी में यूज़ करते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देंगे। अभी इसमें डाल देना है आधी कटोरी दही। यहाँ पे वही वाला दही लिया है हमने जो हमने बैटर बनाने में यूज़ किया था। तो ये देखिए दोस्तों, आप इस तरीके से अगर नारियल की चटनी बनाते हो तो चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, इसकी गारंटी मैं, मैं लेती हूँ दोस्तों। आप बनाकर ज़रूर से देखना। अभी चलिए बारी है इसमें एक ज़बरदस्त सा तड़का लगाने की। तो अभी इसके सारे बैटर को हमने मिक्स कर दिया है चटनी का। अभी हमें तड़का पैन गरम करना है, इस पर डालना है एक चम्मच सरसों का तेल। दोस्तों अभी इसमें डालना है आधी छोटी चम्मच हींग, आधे चम्मच हमें डालना है राई के दाने और लाल मिर्च का पाउडर डालते ही हमें गैस को बंद कर देना है और फटाफट से ये तड़का हमें चटनी में डालकर ढककर रख देना है। ये फिर उसके एक मिनट बाद ये सारे तड़के को हमें चटनी में बहुत अच्छे से मिला देना है दोस्तों। इस तरीके से नारियल की चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसे आप बड़े में या किसी खाने में नॉर्मली बना सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी बनती है। अभी चलिए देखते हैं बैटर का क्या हाल है दस मिनट बाद। तो ये बैटर कुछ ऐसा हो चुका है, इसमें हम मिला देंगे एक पैकेट eno. यहाँ पे हमने नॉर्मल फ्लेवर की eno लिया है।
आप और कोई फ्लेवर का eno बिल्कुल मत लीजिएगा, वरना टेस्ट बहुत अच्छा नहीं आएगा। और अभी इसमें eno और थोड़ा पानी डालकर हमें इसे लगातार एक से दो मिनट तक चलाना है, ताकि इसमें इंस्टेंट खमन उठे और इडली बहुत ज़्यादा फूली फूली और टेस्टी बने। तो यहाँ पर दोस्तों हमने लिया इडली का सांचा, इस पर हमने थोड़ा थोड़ा oil डाला है और अभी इसमें इडली का बैटर हमें ट्रांसफ़र कर देना है। तो ये देखिए दोस्तों थोड़ा थोड़ा बैटर हमने इसमें डाल दिया है। अभी यहाँ पर हमने इसे प्री हीट करने के लिए रखा था, गैस पे पानी चढ़ाकर इडली के सांचे में रख दिया था। अभी इस पे हम ये सारी इडलियाँ डाल देंगे और इसे 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम में कुक करेंगे। दोस्तों हाई टू मीडियम रहेगा, लो टू मीडियम फ्लेम नहीं रहेगा। अभी ये पंद्रह मिनट पक रहा है, तब तक देखते हैं सांभर का क्या हाल है भाई। तो अभी यहाँ पे कुकर की सीटी निकल चुकी है, तो कुकर को हमें शेक कर लेना है ताकि दाल और सब्जियाँ आपस में बहुत अच्छे से मिल जाएं। तो ये कुछ ऐसा बनकर तैयार है। पर अभी इसमें हमें डाल देना है धनिया की पत्ती और दोस्तों इसमें हम डालेंगे नींबू। नींबू से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सांभर में। आप चाहें तो इमली का पल्प भी डाल सकते हैं, पर यहाँ पे मैं नींबू डाल रही हूँ और इसे अच्छे से चला देंगे। दोस्तों ये बहुत ही कम सामान में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सांभर बनके तैयार हुआ है। अभी इडली देखते हैं दोस्तों, ये देखिए इडली हमारी कुछ ऐसी बनकर तैयार हुई है। तो अभी इसे हमें निकाल देते हैं। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा गर्म है। अभी इसमें थोड़ा पानी डालकर ढक के रख देते हैं, क्योंकि अभी हमें वापस से बैटर जो बचा हुआ है ना, तो इसी तरीके से हम इडली बनाकर के तैयार करेंगे। तो ये देखो दोस्तों इडली बिल्कुल भी नहीं चिपकी है और ये बहुत ही अच्छी इडली बनकर तैयार हुई है। अंदर से बिल्कुल स्पॉन्जी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, क्योंकि इसमें हमने अजवाइन का और लाल मिर्च का फ्लेवर दिया है। दोस्तों आप इस तरीके से ज़रूर से ही बनाना, तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और आपके घर पे भी सभी को ये इडली बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए अब बारी है सर्विंग की। तो हमें एक कटोरी पे निकाल देना है सांभर, दूसरे कटोरी पे निकाल देना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नारियल की चटनी और इडली हमें बस सर्व करना है। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल khushbu vishwakarma को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो।